नमस्कार, मैं हूं कन्हैया कुमार और आप देख रहे हैं Aap tak. मैं अभी हूं बेगूसराय के नौलखा मंदिर के पास। अ, ये मंदिर आज़ादी के जस्ट तुरंत बाद बनाया गया था और उस वक्त की लागत नौ लाख रुपए आई थी, इसीलिए इस मंदिर का नाम नौलक्खा मंदिर दिया गया है। इस मंदिर की बहुत सारी विशेषताएं हैं, यहाँ के शीशे से लेके बहुत सारी विशेषताएं। लेकिन अभी मैं मंदिर के बाहर का कुछ दृश्य दिखाऊंगा। और ये जो स्थान है, ये स्थान पर्यटक स्थल बनना चाहिए था, लेकिन कुछ सरकारी अधिकारी और गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ की 200 एकड़ ज़मीन पे अवैध कब्जा कर लिया गया है। लेकिन अब जो भी जगह बचा हुआ है वो भी जगह का हाल देखिए आप। आइए थोड़ा अंदर, ये देखिए, ये नौलक्खा मंदिर के बाहर का दृश्य है। थोड़ा उधर भी दिखाइएगा। ये है नौलक्खा मंदिर के बाहर का दृश्य। चलिए अब मैं इसकी विशेषता के बारे में आपको बताता हूँ, इस मंदिर की क्या-क्या विशेषताएं हैं। यह मंदिर जो है, इसमें जो शीशे लगे हुए हैं मंदिर के अंदर में, वो शीशे ऐसा कहा जाता है कि पूरे भारत में एकमात्र ऐसा मंदिर है जो मंदिर के अंदर में जो शीशे का काम किया गया है। बस ये देखिए, ये नौलक्खा मंदिर के बाहर का दृश्य है जो कि कुछ इस प्रकार से है। ये नौलक्खा मंदिर के जस्ट बगल का है। अब बताइए, इतना सुंदर स्थान होने के बावजूद इस पे कोई भी काम नहीं किया जा रहा है, आखिर क्यों? जो कि एकमात्र बेगूसराय में एकमात्र पर्यटक स्थल है। यहाँ पे जनवरी एक जनवरी के दिन लाखों की संख्या में यहाँ पे आदमी आते हैं और पिकनिक मना के जाते हैं। लेकिन यहाँ का हाल देख के आ, रोना मालूम पड़ता है। चलिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।